हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है adda247 के the cover story में वैभव श्रीवास्तव के साथ। जी हाँ दोस्तों, आज हम आपसे बात करने वाले हैं सांझी पेंटिंग के बारे में। गाइज आपको बता दें, हम लोग का जो सीरीज चल रहा था, हम लोग जैसा कि कल हमें हमने आपसे बात किया, इनफैक्ट आपका कमेंट भी पढ़ा कि आपका ये जो बैंक इन न्यूज वाला सीरीज है इसको हम आगे लेके चलते रहेंगे। ये आपका चलता ही रहेगा, ये आपका ब्रेक नहीं होगा। जो जो न्यूज आपको मिलते रहेंगे वो हम आपको अपडेट करते रहेंगे इनफैक्ट। और मई मंथ का हम पूरा कवर कराएंगे आपका, इस बार संडे को भी क्लास लेंगे हम, ठीक है, ताकि ये सारी चीजें आपकी कवर हो सके। तो साथियों आज हम यहाँ पे बात करने वाले हैं क्या, तो हम ये बात करने वाले सांझी पेंटिंग के बारे में। जी हाँ दोस्तों, सांझी पेंटिंग कैसे न्यूज में आया, ये सारी चीज क्यों इतने दिनों बाद कैसे न्यूज में आया, पहला चीज। दूसरा चीज, ये pm modi से रिलेट है, जैसा कि आपको पता होगा कि pm modi ने जो बाइडेन को ये गिफ्ट किया, ठीक है दोस्तों। ये सांझी पेंटिंग किस स्टेट या फिर किस जगह से बिलोंग करता है, कैसे बनता है, इसका क्या सिग्निफिकेंस है, ये सब कुछ हम लोग बात करने वाले हैं इस छोटे से सेशन में। तो उससे पहले आपसे गुजारिश रहेगा कि आप सभी क्लास को लाइक और शेयर कर दीजिएगा ताकि लोग ज्यादा से ज्यादा हम लोग साथ जुड़ सके। और तो और भाई जो नए दोस्त हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेंगे, ठीक है दोस्तों। आपने देखे होंगे pm modi ने गिफ्ट किया Sanjhi art panel to US president Biden during meeting in Tokyo. Guys ये टोक्यो की मीटिंग हो रही थी क्वाड की, क्वाड्रिलेटरल, जैसा कि आपको पता ही होगा। इसमें चार देश, यूएस, जापान, ऑस्ट्रेलिया और इंडिया, ये चार देश इनकी मीटिंग में। तो pm modi जो बायलैटरल मीटिंग हो रही थी इनकी, यानी कि दो पक्षीय वार्ता, जो दो दो बायलैटरल मीटिंग हो रही थी इंडिविजुअल, यानी कि PM Modi to Biden, PM Modi तो Japan prime minister, Australia prime minister, तो ऐसे आप बात करें तो उसमें जब हो रहा था तो इन्होंने किसको गिफ्ट किया, तो बाइडेन को गिफ्ट किया sanjhi art पैनल। कुछ इस तरह से पैनल था, आपको देखना होगा, ये न्यूज में भी था। तो हमारा मुद्दा ये नहीं है कि इन्होंने गिफ्ट किया, यहां पे मुद्दे की बात यह हो जाती है कि ये कहां का ये पेंटिंग है जो अभी न्यूज में आया। दोस्तों आपको बता दें, ये पहली दफा ऐसा नहीं है कि किसी पेंटिंग को इन्होंने क्या किया है, हाईलाइट करवाया। किसने? pm modi ने। अभी आपने सुना होगा कुछ दिन पहले की बात थी, इन्होंने एक जगह यूज किया था, मधुबनी पेंटिंग को परचेस किया था जब इन्होंने रुपे कार्ड के लॉन्च पर गए थे सिंगापुर, आपको याद होगा। तो दोस्तों सेम वही चीज यहां पर भी है, इन्होंने गिफ्ट किया तब से ये न्यूज में sanjhi art. गाइस आप देख सकते होंगे prime minister narendra modi presented a Sanjhi art panel of Mathura to US president Joe Biden. The entire Braj, Braj कहते हैं ब्रज भाषा, वही ब्रज रीजन फेल्ट ऑनर्ड, यानी कि पूरा ब्रज क्या कर रहा है, सम्मानित यानी गौरवान्वित महसूस कर रहा है, ठीक है, इस कदम से जो मथुरा का पेंटिंग है sanjhi art. दोस्तों ब्रज जैसे मथुरा आपको पता ही होगा, यहीं की पेंटिंग है, ये सारी चीजें हम जानते हैं। और ये कहां कहां यूज होता, कुछ ऐसे भी पेंटिंग बनते हैं, आप देख सकते हो। दोस्तों हिंदुस्तानी बिरादरी, एक्चुअली ये कह सकते हो एक एनजीओ जैसा वर्क है, एक कहने का मतलब एक संगठन जैसा है, ठीक है। हिंदुस्तानी बिरादरी vice chairman Vishal Sharma said that the Sanjhi art panel presented to US President Joe Biden by PM Modi was created by Mathura artist late Chainsukh Das Verma, यानी कि एक, एक आर्टिस्ट थे जिनका नाम था चैनसुख दास वर्मा, उनके उनका मृत्यु हो चुका, वो उनका निधन हो चुका है। उन्होंने इस मथुरा इस इस पेंटिंग को, यानी कि जो ये आ, ये जो पैनल आपको दिख रहा होगा, ये ठीक है sanjhi art जो दिख रहा है, जो बना हुआ है, जिन्होंने गिफ्ट किया, ये किसको, यानी कि उन्होंने बनाया था, और इसी इसी को pm modi ने किसको गिफ्ट किया, जो बाइडन को, ठीक है। sanjhi art panel, ठीक है दोस्तों, Sanjhi art panel actually Mathura originated बोला जाता है। ये कहा जा रहा है बहुत पुराना आर्ट है, बहुत पुरानी आर्ट, यानी कि कह सकते हो कि आ, ये आज से नहीं, इनफैक्ट ये इसका नाम कहते हैं कि भगवान कृष्ण और राधा जी के टाइम से चलता आ रहा है, ये तब से नाम लिया जा रहा है इसका। इसके बारे में हम लोग जानेंगे, फिलहाल देखते हैं कैसे बनता है, क्या होता है। तो guys, Sanjhi art is a craft from that is unique and feature intricate picture motif, motif मतलब पिक्चर जो लगाया जाता है, and exquisite design which are cut into paper, यानी कि कहने का मतलब सांझी कला एक शिल्प कला, शिल्प रूप में है जो अद्वितीय है। इसमें जटिल चित्र रूपांकन, यानी कि इंट्रिकेट मतलब जटिल पिक्चर, यानी कि जो कह सकते हैं एक यूनिक पिक्चर, ठीक है, उससे डिजाइन बनाया जाता है जो कागज को काट के, आप देख रहे होंगे पिक्चर को, कैंची या फिर ब्लेड से कागज को काटा जाता है, ठीक है। This art from originated in Mathura. दोस्तों ये आर्ट कहां से ओरिजिनेट है, तो ये मथुरा से ओरिजिनेट है ये आर्ट, उत्तर प्रदेश के मथुरा। एंड इन वृंदावन, वृंदावन आपको पता होगा Mathura Vrindavan. This art form reached its peak, और दोस्तों यह कला अपने चरम पर यानी टॉप पर पहुंच चुका है इस समय, इसका नाम हाईलाइट होते ही, यानी कि केवल आज से ही हाईलाइट नहीं है ये, ये इसके पहले से भी हाईलाइट है, वो हम लोग बात करेंगे, लेकिन अभी फिर से इसको क्या कहते हैं, कहते हैं ना कि एक वापस से इसको जान आ गई इसमें कि फिर से लोग जानने लगे, हम और आप भी अपडेट कर रहे हैं इसको कि sanjhi art है क्या एक्चुअली। टू बी ऑनेस्ट अगर हम बात करें तो हमने किसी आर्ट के बारे में सुना था मथुरा का आर्ट है, लेकिन हमें यह नहीं पता था कि एक्चुअल उसका नाम क्या है, तो उसको बोलते हैं हम लोग sanjhi art. सांझी, sanjhi art कहां का है, तो मथुरा वृंदावन यानी कि व्रज क्षेत्र का है, ये याद रखना। दोस्तों अगर हम इसकी, इस आर्ट की हिस्ट्री के बारे में बात करें, इस आर्ट के हिस्ट्री के बारे में बात करें तो this art form was deeply rooted in folk culture and was popularized in fifteenth and sixteenth century, यानी कि पंद्रहवीं और सोलहवीं शतक में सदी की बात करें, सॉरी सदी की बात करें तो उसमें वैष्णो टेम्पल, वैष्णो टेम्पल की दीवारों पर यह देखा जाता था ये sanjhi art. ठीक है, ये जैसा डिजाइन दिया हुआ है, कहीं क्या होता है कि इसको पेपर को कट करके, कहीं कहीं क्या होता है इसकी जो पेपर की कटिंग होती है उसको कहीं दूसरे पेपर के ऊपर चिपका के तब बनाया जाता है। तो कहा यह जा रहा था कि पंद्रहवीं और सोलहवीं सदी में इसको वैष्णो टेम्पल, जो वैष्णो टेम्पल थे उनके दीवारों पर उनके जो आ, कह सकते हैं रंगोली बनाए जाते थे उस पर ये देखने को मिलता था। This art form was traditionally used for making rangoli by Brahmin priest, यानी जो ब्राह्मण पुजारी होते थे उनके जो रंगोली बनते थे उसमें ये एक्चुअली यूज किया जाता था इन द टेम्पल्स, यानी कि मंदिरों में, डेडिकेटेड टू लॉर्ड कृष्णा, यानी कि भगवान कृष्णा को ये डेडिकेटेड था। यानी कौन सा, ये sanjhi art. ठीक है, जैसे दोस्तों अगर आप लोग दरभंगा या मधुबनी रीजन से होंगे, यानी कि इनफैक्ट अगर बिहार रीजन से होंगे तो आपको पेंटिंग के बारे में पता होगा, मधुबनी पेंटिंग के बारे में पता होगा, और उसमें आपको बहुत सारी झलकियां दिख जाएंगी भगवान राम और माता सीता की। वही सेम एज it is यहां पर है, लॉर्ड कृष्णा के ऊपर ये कह सकते हो कि मैक्सिमम यहां पर आपको झलकियां दिखेंगी कृष्ण भगवान और राधा जी की। ठीक है, तो ये कहा जा रहा है कि उनके द्वारा ये मंदिर बनाया जा, यानी कि मंदिरों पर जो रंगोली बनाई जाती तो दीवार पर चित्रकारी की जाती थी, इसी के पेंटिंग दिखती थी। ये हिस्ट्री है दोस्तों। इसका सिग्निफिकेंस क्या है, महत्व क्या है माइथोलॉजी में अगर हम बात करें तो दोस्तों in mythology Sanjhi art has a special significance, एक मतलब विशेष महत्व है इसका। To gain the attention of Lord Krishna, यानी कि भगवान के अटेंशन को, भगवान श्री कृष्ण के अटेंशन इसमें ज्यादा लिया गया है। It is believed that Radha used Sanjhi art from the from to paint her walls, यानी कि ये कहा जाता है राधा sanjhi art को यूज करती थी और अपनी दीवारों को पेंट करने के लिए। शी यूज्ड मेटल, उनका यह मानना है कि वह मेटल फॉइल्स को यूज करती थी, कलर्ड स्टोन को यूज करती थी and flowers to paint the walls, यानी कि वो फ्लावर को यूज करती थी दीवारों को पेंट करने के लिए। यानी कि इस sanjhi art को उस टाइम से यूज किया जा रहा है अकॉर्डिंग टू माइथोलॉजी। जैसा कि यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ये उस टाइम से महत्व है, और आपको दिख रहा होगा कि यहाँ देखो ये जो उकेरा गया है, यानी कि क्या कि कुछ चिपकाया गया है दीवारों पर। ठीक है, ये sanjhi art का एक सबसे बड़ा एग्जाम्पल है, ये यहां तक कि माना जाता है। ठीक है, स्पेशली डेडिकेटेड है लॉर्ड कृष्णा को। ठीक है दोस्तों, केवल इतना ही नहीं, इस sanjhi art की बात करें दोस्तों, current uses of Sanjhi art, अभी आपने सुना वापस से न्यूज में आया कैसे कि pm modi ने बाइडेन को दिया। ठीक है, लेकिन दोस्तों अभी इसकी बात करें, ये आज से नहीं, ये न्यूज बहुत पहले से भी है। कब से है, गौर कीजिएगा। Currently Sanjhi painting is practised in only a few Indian temples. अभी कुछ इंडियन टेम्पल्स में आप जाओगे तो आपको देखने को मिल जाएगा sanjhi art. Vrindavan, राधा रमन टेम्पल, दोस्तों अगर आप वृंदावन में जाओगे, राधा रमन टेम्पल है वहां पर, इज वन ऑफ देम, उनमें से एक सबसे बेस्ट एग्जांपल है जहां पर आपको सांझी पेंटिंग देखने को मिलेगी। दोस्तों Sanjhi art, art work can be found in many homes including the metro station in Delhi. आप हौज खास जाना, आप आईएनए जाना, ठीक है, आप आईएनए मतलब क्या आपको बता दें, जो दिल्ली मेट्रो का आईएनए मेट्रो स्टेशन है या फिर हौज खास मेट्रो स्टेशन है। इनफैक्ट आप ज्यादा नहीं, आप करना नहीं है, जनकपुरी मेट्रो स्टेशन पे जाना है, ठीक है। आपको ना येलो लाइन पे तो ज्यादा देखने को मिलेगा जहां आर्ट एंड क्राफ्ट का मेला लगता है, लाइक जैसे कि आपको Sarojini Nagar metro station INA नजदीक है, तो आईएनए या हौज खास, इन सभी मेट्रो स्टेशन पे आपको देखने को मिल जाएगा ये सांझी आर्ट, जैसे कि यहाँ पे देखो लिखा हुआ है, ठीक है। कई घरों में देखने को मिल जाएगा। आप किसी टेम्पल में जाना, जो टेम्पल होगा आपका, लाइक अभी आज में बहुत सारे नाम सुने होंगे आप लोगों ने, ठीक है। तो आ, आ, जैसे कि आप वृंदावन यानी मथुरा जाओ, मथुरा में किसी भी टेम्पल में जाओगे तो आपको ये देखने को दिख जाएगा, ठीक है। द पिक्टोग्राम, केवल इतना ही नहीं, the pictograms during the twenty two thousand ten Commonwealth Games were also inspired by Sanjhi art. Guys आपको ये पिक्टो पिक्टो पिक्टोग्राम्स दिख रहे होंगे, जो पिक्चर्स दिख रहे हैं, athlete, badminton, boxing, cycling, gymnast, table tennis, squash, ये एक्चुअल इंस्पायर है किससे? सांझी आर्ट से ये सारे पिक्टोग्राम्स लिए गए हैं, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हो, ये तो बहुत छोटा सा है, थोड़ा जूम करके आप देखो कि मैं भी थोड़ा दिख जाए आपको, ठीक है। तो आपको यहां पर समझ में आ जाएगा कि ये इससे यानी 2010 कॉमनवेल्थ जो दिल्ली में हुआ था, ठीक है, तो यहां पर भी देखने को मिल जाएगा कि ये पिक्टोग्राम्स इसी से इंस्पायर होकर लिया गया है। दोस्तों आपको बता दें, आप हम बात कर रहे थे अभी मथुरा में, तो मथुरा में एक टेम्पल का नाम है इस्कॉन टेम्पल। गाइस आप इस्कॉन टेम्पल आप दिल्ली में भी देखना तो वहां पर भी आपको दिखेगा, यहां पर भी आपको सांझी आर्ट देखने को मिल जाएगा यहाँ पे, ठीक है। दोस्तों अब बात आती है, अभी न्यूज क्या था, अभी ये सारे मुद्दे उठे कहां से? अगर पीएम मोदी जो बाइडेन को गिफ्ट नहीं किए होते इस पैनल को, तो शायद ये हम जानते भी नहीं सांझी आर्ट के बारे में, ठीक है। सांझी आर्ट बहुत पुराना है, नो डाउट, ठीक है, लेकिन वापस से न्यूज में आया। तो दोस्तों मुद्दा था, एक्चुअल सीड क्या था, वो था क्वाड। क्वाड यानी क्वाड्रिलेटरल, यानी कि क्वाड मतलब क्या, क्यूएसडी, यानी known as quadrilateral security dialogue. The Quad is an informal strategic forum comprising four nations, जिसका नाम क्या है, US, India, Australia and Japan. One of the primary primary objective of the Quad is to work for a free, मुफ्त में, open, prosperous and inclusive Indo Pacific region, यानी कि जो इंडो पैसिफिक रीजन है उसके लिए इनको क्या करना है, प्रॉस्पेरस, यानी कि कहने का मतलब क्या, इन सभी रीजन को यानी कि अच्छे से व्यापार, टूरिज्म, ठीक है, और आपसी मुद्दे जो हमारे यहाँ के पर्सनल मुद्दे हैं, इश्यूज हैं, उसके ऊपर बात करना इस क्वाड नेशंस के थ्रू, यानी कि जिसको पहले बोला जाता था क्यूएसडी, क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग, ये आपको याद रखना।
ठीक है, तो ये दोस्तों याद रखना। आपसे क्वेश्चन यहां पे क्या बनेगा, क्वेश्चन ये याद रखना है, क्वाड अभी न्यूज में रहा है दोस्तों, इनके द्वारा एक एक्सरसाइज होता है जिसका नाम है मालाबार, मालाबार एक्सरसाइज, जो एक मल्टीलेटरल एक्सरसाइज है। तो गाइस यहां पे अगर हम बात करें, Quad was introduced in which year first time, यानी कि पहली बारी क्वाड को किस वर्ष में यूज किया गया था, ये वर्ड क्वाड कब गठन हुआ था, किस वर्ष में इसका गठन किया गया था, ये आपको कमेंट सेक्शन में बताना है दोस्तों। ठीक है, और गाइस आपको ये भी जवाब देना है क्या कि अभी आपसे क्वेश्चन ये आएगा कि दोस्तों एक क्वेश्चन है आपसे, जैसे हम लोगों ने मधुबनी पेंटिंग की बात की वैसे आपको जवाब देना है Sohrai and Khovar, Sohrai and Khovar painting, इनमें से किस जगह का पेंटिंग है जिसका भी नाम यानी इसका नाम, इसका भी नाम हाईलाइट है। मेरा नाम याद, क्वेश्चन फिर से याद रखना, Sohrai and Khovar, Sohrai and Khovar painting किस स्टेट का पेंटिंग है। आपने मधुबनी पेंटिंग दरभंगा बिहार, अपनी पटना से बिहार आप जाना, आप जानते हो आप दरभंगा, ठीक है, मधुबनी जिला, ठीक है, ये आपको पता है। लेकिन दोस्तों अगर हम बात करें कि आपका क्या कि आ, आपने सा, सांझी sanjhi art को जाना, ये मथुरा का है, ब्रज का है। मेरा क्वेश्चन होगा सोहरई एंड खोवर पेंटिंग, आपको जवाब देना है कमेंट सेक्शन में। दोस्तों उम्मीद करते हैं आपका आज का ये सेशन, छोटा सा सेशन, थोड़ा इंफॉर्मेटिव लगा होगा, आपको कुछ न कुछ सीखने को मिला होगा इससे, ठीक है। तो दोस्तों आपको एक चीज और चलते चलते आपको बता दें, ईएसआईसी एमटीएस का बैच जो आईपी जो आपका ये बैच है, मेंस का बैच है, इसका प्राइस ड्रॉप हो गया है। जो हमारे इंटरेस्टेड कैंडिडेट ने वाई थ्री जीरो सेवन कोड लगा के इसमें ज्वाइन कर सकते हैं, एनरोल करा सकते हैं। बहुत जल्दी इस बैच स्टोर से हट जाएगा, तो जो इंटरेस्टेड कैंडिडेट है जिनका मेंस है वो ज्वाइन कर सकते हैं। यहां पर हम लोगों ने आज में स्टैटिक अपडेट करना है हम लोगों को पार्ट टू दोस्तों। और आईपीपीबी की बात करें तो वो आईपीपीबी का भी बैच बहुत जल्दी से स्टोर से हट जाएगा, इसका भी प्राइस ड्रॉप हो चुका है, तो आप इसको भी ज्वाइन कर सकते हो, आईपीपीबी एग्जीक्यूटिव का बैच। और दोस्तों अगर आपको सारे अभी आने वाले भी बैच ज्वाइन करने हैं तो आपके पास बेस्ट ऑप्शन है वाई थ्री जीरो सेवन कोड लगा के बैंक महापैक में आप इनरोल करा सकते हो। For maximum discount use code Y three zero seven. तो thank you दोस्तों, आज के लिए फिलहाल इतना ही। हम फिर से मिलेंगे एक नए टॉपिक नए मुद्दे के साथ। और गाइज आपका जो बैंक इन न्यूज वाला सीरीज है वो चलता रहेगा, उसके लिए आपको पैनिक नहीं होना है, हम वापस से लेके आएंगे, ठीक है। भले से तीन न्यूज अपडेट करें, छोटा सा सी सेशन, सेशन लेंगे, बट लेंगे जरूर से। तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, हर हर महादेव, राधे राधे। और एक बार फिर से a very very good morning आप सभी को दोस्तों। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, बाय, टेक केयर।